नमस्क्राइब सब्सक्राइब को तो आज किस वीडियो में हम एक और नई वेकेंसी देख रहे हैं जो कि आपकी लाइबरी ट्रेनी की या फिर लाइबरी प्रोफेशनल इंटरंच या फिर ट्रेनी की पोस्ट है यहां पर तो जैसे कि अलग-अलग अभी इन निरों मैंने पोस्ट जेगी है तो जाधार कर यही रहती है राजस्तान के कैंडिट्स की की हमारे लिए पर कोई वेकेंसी है क्या तो बिल्कुल यह जो वेकेंसी है वो इस्पेशली राजस्तान के कैंडिड्स तो यह आपकी जो फढ़ती आई है यह आपके IIT जोधपूर की तरफ से पर किया है यहां पर जो पोस्ट है वो चार है नंबर ऑफ पोजिशन और पोस्ट का नाम आपने देख लिया है और यहां पर हम बात करें एसेंशल क्वालिफिकेशन की तो मास्टर्स of library information science equivalent भी option आप देए हुए है लेकिन आपको ध्यान में रखना है जन्होंने पास की हुए की 122 में वो eligible होंगे यहां पर तो यह चीज़ भी आप ध्यान में रखिएगा master's वारे eligible है और इस तरह कि अगर आप vacancy देखना चाहते हैं कि library training की या फिर library science field की vacancy आपको देखने को मिले या फिर ऐसी कोई भी vacancy ना हो जो आप miss कर पाएं या फिर खहीं बाहर की भी हो लेकिन आप चाहते हैं कि आप apply करना चाहते हैं लेकिन आपको नहीं पता चलबाता है तो आप जरूर हमारे इस telegram channel को और इस youtube channel को जरूर जो है join कर लीजेगा और इस channel को subscribe करना बिल्कुल न भूले ताकि आपको जो है समय पर सबसे पहले updates मिलती रहें library science field की जते ही vacancies रहती हैं और recently post के वे वीडियो उसको जरूर देखने ना और last एक चीज जो है last date जो रहत जाती है तो अगर आपके काम का वीडियो है तो आप उसको जरूर देखेगा काफी सारे vacancies अभी आई भी हैं उनमें अगर आप eligible हैं apply कर सकते हैं तो जरूर देखेगा telegram channel भी है वहां पर भी vacancies की notification direct send कर दे जाते हैं group भी बना हुआ है discuss भी कर सकते हैं आप एक दूसर एक सा है और लीव जो है हम बात करें आपके CL जो आपको मिलेगी वह 8 days की मिलेगी medical facility भी है यहां पर और यह जरूर इंस्रक्शन को देवे हैं और 5th of February तक आप apply कर सकते हैं पांच विजे तक यहां पर और यहां पर आपको जो है link मिल जाएगा और साथ में apply करने का लेकिन यह जो प्री चार्ज नहीं की जा रही है application fee कोई कुछ भी नहीं है आपको सीधा जो है google form का link है उस पर आपको यह form अप्लोट करना ही है और अपने detail जो है फिल कर देनी है यह आपके step by step पूरी mention keyways को पढ़ लेना और apply कर दीजेगा I hope आपको नई update मिली होगी चानकारी मिली होगी इसको वीडियो को जरूर शेयर कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत दूब कुजेगा कोई भी query हो तो फोस्त लेजेगा thank you